सवाल नंबर एक, क्रिकेट में पहला छक्का किसने और कब मारा था? सही जवाब है क्रिकेट में पहला छक्का 3 जून 1877 को ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी चार्ल्स बैनरमैन ने लगाया था। सवाल नंबर दो, चाय किस भाषा का शब्द है? सही जवाब है चीनी भाषा का। सवाल नंबर तीन, भारत के किस व्यक्ति ने 2010 में अपने बेडरूम से ही पूरे यूएस मार्केट्स को क्रैश कर दिया था? सही जवाब है नविंदर सिंह साराओ ने। सवाल नंबर चार, प्रताप के घोड़े चेतक के सिर पर हाथी का मुखौटा क्यों लगाया जाता था? सही जवाब है चेतक के मुंह पर हाथी का मुखौटा इसलिए लगाया जाता था ताकि दुश्मन की सेना के हाथियों को कंफ्यूज किया जा सके, साथ ही दुश्मन सैनिक और सेनापति इस कंफ्यूजन में रहे कि भला कोई हाथी इतना तेज और फुर्तीला कैसे हो सकता है। सवाल नंबर पाँच, पच्चीस जुलाई 2001 को किस राज्य में लाल रंग की बारिश हुई थी? सही जवाब है केरल राज्य में। सवाल नंबर छः, किस देश के शहर में साल 2023 से दिवाली पर वहां के स्कूलों में छुट्टी रहेगी और दिवाली मनाई जाएगी? सही जवाब है अमेरिका के चर्चित शहर न्यूयॉर्क में साल 2023 से दिवाली पर स्कूलों में छुट्टी रहेगी। न्यूयॉर्क शहर के मेयर एरिक एडम्स ने इस बारे में जानकारी दी है। सवाल नंबर सात, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान कौन सी अभिनेत्री ने सैनिकों का मनोबल बढ़ाने के लिए लगभग दस हजार सैनिकों को किस किया था?
साथियों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को दबाकर ऑन कर ले।
सही जवाब है मर्लिन हरे अभिनेत्री ने। सवाल नंबर आठ, अगर दुनिया से मधुमक्खियां गायब हो जाती है तो मनुष्य के पास जीने के लिए कितने वर्ष बचेंगे?
सही जवाब है, यह सुनकर आपको थोड़ा अजीब लग सकता है, लेकिन इसकी पुष्टि खुद अल्बर्ट आइंस्टीन जैसे महान वैज्ञानिक ने की थी। उन्होंने कहा था, अगर मधुमक्खियां धरती से गायब हो जाती है तो मनुष्य के पास जीवन जीने के लिए केवल चार साल होंगे। सवाल नंबर नौ, गूगल पर एक मिनट में कितने सवाल पूछे जाते हैं? सही जवाब है, गूगल पर एक मिनट में लगभग 35 लाख सवाल पूछे जाते हैं। सवाल नंबर दस, मनुष्य को सबसे ज्यादा गंदा मानने वाला जीव कौन सा है? सही जवाब है, कॉकरोच इंसानों को इतना गंदा मानते हैं कि वे इंसानों द्वारा छुए जाने के बाद न केवल भागते हैं बल्कि खुद को साफ भी करते हैं।
साथियों, कैसा लगा हमारा वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले।